बच्चों, मैं आज कक्षा छः का पाठ पर्यायवाची पढ़ाने जा रही हूँ। ध्यान से सुनना। यहाँ दो चित्र बने हैं, एक चांद है और एक सूरज है। चांद को हम और क्या कह सकते हैं? चंद्र, शशि, राकेश। फूल को हम कहते हैं पुष्प, सुमन, प्रसून। पर्याय का शाब्दिक अर्थ है अन्य या दूसरा। जो शब्द अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं वे Paryayvachi shabd कहलाते हैं। इन्हें समानार्थक शब्द भी कहते हैं। इन शब्दों का अर्थ एक दूसरे से मिलता जुलता होता है, पर भाव में थोड़ा अंतर होता है। जैसे चंद्रमा के लिए चंद्र, शशि, चांद, मयंक, राकेश, हिमांशु आदि कई शब्द हैं। ये सभी शब्द एक दूसरे के पर्याय हैं। इन शब्दों का अर्थ एक दूसरे से बहुत मिलता जुलता होता है, परंतु भाव में इनमें कहीं कहीं सूक्ष्म अंतर होता है। अब Paryayvachi की परिभाषा सुनो। किसी शब्द विशेष के समान अथवा एक सा अर्थ बताने वाले शब्दों को Paryayvachi अथवा समानार्थक शब्द कहते हैं। अब शब्द है अग्नि, Paryayvachi है आग, अनल, पावक, ज्वाला। अतिथि है शब्द, Paryayvachi है मेहमान, पाहुना, अभ्यागत। शब्द है अनोखा, अपूर्वा, अनुपम, अद्भुत, अद्वितीय। शब्द है असुर, Paryayvachi है दानव, निशाचर, राक्षस, दैत्य। शब्द है अहंकार, Paryayvachi है गर्व, दर्प, घमंड, अभिमान। शब्द है आंख, नेत्र, नयन, चक्षु, लोचन। आकाश है शब्द, Paryayvachi है नभ, गगन, अंबर, व्योम। शब्द है आनंद, उल्लास, खुशी, प्रमोद, हर्ष। आभूषण है शब्द, गहना, अलंकार, भूषण, विभूषण। इच्छा है शब्द, आकांक्षा, अभिलाषा, कामना, चाह। शब्द है अमृत, अमीय, पीयूष, सुधा। शब्द है झंडा, ध्वज, पताका, ध्वजा। शब्द है इंद्र, देवराज, सुरेंद्र, पुरंदर, देवेंद्र। शब्द है इच्छा, Paryayvachi है लालसा, लिप्सा, मनोरथ, उत्कंठा। शब्द है ईश्वर, Paryayvachi है ईश, परमात्मा, परमेश्वर, भगवान। शब्द है उद्यान, Paryayvachi है उपवन, फुलवारी, बगीचा, वाटिका। शब्द है कमल, Paryayvachi है पंकज, नीरस, सरोज, सरसीस। शब्द है किनारा, कगार, कूल, तट, तीर, छोर। शब्द है क्रोध, Paryayvachi है कोप, गुस्सा, रिस, रोष। शब्द है घर, Paryayvachi है गृह, धाम, भवन, निकेतन। शब्द है अंग, Paryayvachi है शरीर, तन, देह, काया। शब्द है अंधकार, Paryayvachi है अंधेरा, तम, तमीर, तमस, तमिस।
अश्वग शब्द, उसका Paryaywachi है घोड़ा, तुरंग, सेघव, हे, घोटक, वाजी। शब्द है अधम, पतित, नीच, दुष्ट, निकृष्ट, खल, दूषण। शब्द है अनुचर, Paryaywachi है सेवक, दास, नौकर, परिचारक, भृत्य। शब्द है अनन्य, जंगल, वन, कानन, विपिन, कातार। शब्द है अनुपम, Paryaywachi अनोखा, अनूठा, अद्वितीय, अद्भुत, अपूर्व। शब्द है उन्नति, विकास, उत्थान, उत्कर्ष, प्रगति, अभ्युदय। शब्द है कपड़ा, Paryaywachi है वस्त्र, वसन, पट, चीर, अंबर। शब्द है कृषक, किसान, खेतीहर, कृषिजीव, हलवाहा। बच्चों, अब इसका कार्यपत्रक देखो। नीचे दिए गए शब्दों के Paryaywachi shabd चक्र में से छांट कर लिखिए। यहाँ पर आपको Paryaywachi shabd दिए हुए हैं, उसको उसमें से छांट कर आपको नीचे लिखने हैं। कमल का, अग्नि का, घोड़ा, आँख। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से जो Paryaywachi नहीं है उस पर सही का निशान लगाइए। अग्नि, अनल, पावक, अनिल। आकाश का है लोचन, गगन, नभ। जो सही है उस पर आपको, जो सही नहीं है उस पर सही का निशान लगाना है आपको। अतिथि, मेहमान, पाहुना, परिचित। पर्वत, पहाड़, शैल, नीरद। प्रश्न तीन, निम्नलिखित शब्दों के दो दो Paryaywachi shabd बताइए। पृथ्वी, सेवक, माता, बालक। बच्चों, ये आपका पाठ खत्म हो गया। धन्यवाद।